बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम अस्सलाम वालीकूम वेलकम टू रोबोटिक्स स्टूड़न्ट्स पेछले लेक्चर्ज में हम लोगोंने कीबोर्ड के डिफरेंट कीज के बारे में वड़ा है I hope के आप लोगों उनकी उनकीज की अच्छी तरह से समझ आ गई होंगी और वो आपको याद होंगे आज का जो हमारा टॉपिक है वो भी कीबोर्ड के कुछ स्पेशल कीज के हवाले से है First, one topic जो हमारा है वो है एरू की And second one topic is caps lock key तो आज हम इन दो स्पेशल कीज के बारे में पढ़ेंगे एरू कीज एंड कैपस लॉग की First हम एरू कीज के बारे में बात करते हैं की कीबोर्ड पर एरू की कौनसी होती है, कितनी होती है और इनका काम क्या है The small blinking line that we see on the monitor is called cursor Students जिस तरह से पिछले lecture में भी आप लोग को मैंने बताया था कि monitor की screen पर जो छोटा सा blinking line होता है जो हमें typing के दोरान screen पे नजर आता है जब हम computer पे typing कर रहे हो, कुछ लिक रहे हो उसी दोरान जो है आपको screen पे एक चोटा सा blinking line नजर आता है Small L की तरह एक blinking line जो है आपको नजर आता है या एक flashing line आपको जो है नजर आता है इस blinking line को क्या कहते हैं? इस blinking line को कहते हैं करजर C-U-R-S-O-R करजर तो अब arrow keys का यहाँ पे क्या काम है? वो अब हम पढ़ते हैं There are four arrow keys keyboard पर arrow keys जो है वो four है चार arrow keys है They helps us to move the cursor in different directions arrow keys की मदद से जो है हम screen पर इस करजर को या इस blinking line को मुख्तलिफ directions में मतलब मुख्तलिफ अत्राफ में जो हैं हम करजर को movement दे सकते हैं हम करजर को हरकत दे सकते हैं हम करजर को गुमा सकते हैं मुख्तलिफ अत्राफ में students look at this picture this is the picture of arrow keys arrow keys ये वो four arrow keys है जैसे कि picture में आपको दिकाई दे रहे हैं arrow keys इसको क्यूं बोलते हैं क्यूंकि keyboard पर ये जो keys है इन पर arrow बने होते हैं arrows इन सब पर जो है arrows बने होते हैं तो इस वज़ा से इनको arrow keys कहते हैं इन keys के names क्या है ये टॉप पर जो है इसको हम बोलते हैं अप arrow key इसको हम बोलते हैं अप arrow key और ये जो जिस पर ये downward arrow बना है ये arrow जिस पर बना है जिसका ये head जो है वो नीची की तरफ है downward arrow है इस arrow को हम बोलते हैं down arrow key down arrow key इसकी left side पर जो key है जिस पर left sided arrow बना है इस key को हम कहते हैं lift arrow key lift arrow key और ये जो right side पर है जिस पर right headed arrow या right sided arrow बना है इस right sided arrow वाली key को हम कहते हैं right arrow key अब इन four arrow keys की मदद से हम screen पर cursor को जो है मुखतलिफ अत्राफ में हम movement देते हैं उसको हरकत देते हैं for example cursor जो है मतलब मैंने screen पर जो है typing की है five lines five lines जो है मैंने type की है screen पर और इस वक्रजर जो है वो second line में मुझूद है cursor या जो blinking line है वो इस वक्रजर को second line में है अब मैं चाहती हूँ के मैं इस cursor को first line में ले आओं जो second line से उपर वाला जो line है उसमें मैं ले आओं तो अब इस cursor को उपर वाले line में ले जानी के लिए मैं keyboard से अप arrow की प्रेस करूंगी अप arrow की जब मैं एक मरतबा प्रेस करूं तो cursor जो है वो उपर वाले line में चला जाता है पिर अगर मैं चाहूँ के मैं cursor को वापस जो है नीचे वाले line में ले आओं मतलब अभी first में है और मैं चाहती हूँ के मैं इसको second वाले line में नीचे ले आओं तो पिर मैं keyboard से ये जो down arrow की है downward arrow की इसको मैं press करूंगी तो जब मैं इसको press कर लू तो मेरे पास जो है cursor नीचे वाले line में आ जाता है इसी तरह से अगर आप चाहें कि आप cursor को left side पे हरकत दे left side की तरफ उसको ले आए तो आप keyboard से left arrow की press करेंगे और इसी तरह से अगर आप cursor को right side की तरफ move करना चाहे तो आप keyboard से right arrow की press करेंगे अच्छा तो इन arrow keys को आप cursor keys भी बोल सकते हैं students arrow keys को आप cursor keys भी बोल सकते हैं और cursor keys इस लिए बोलते हैं क्यूंकि ये keys cursor को हरकत देनी के लिए इस्तमाल होते हैं तो इस वज़ा से इसको cursor keys भी बोलते हैं next जो special key हमारे पास keyboard पे हैं वो है caps lock key caps lock key students अब caps lock key का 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 है ये हम किस लिए यूज़ करते हैं we use the caps lock key to write capital letters students capital आ जाए आपकी सारी typing या आपकी वो सारी writing capital में हो तो इसकी लिए आप keyboard से caps lock button या caps lock key जो हैं आप इस्तमाल करते हैं अब इसको यूज़ करने का तरीका क्या है caps lock key की मदद से कैसे आप capital writing करोगे इसका तरीका है when we press this key a small light on the keyboard is turned on जब आप keyboard से caps lock का बटन एक मरतबा press करें तो इससे जो हैं आपकी keyboard के टॉप पे जो हैं उमूमन right side पे एक चोट ऐसा light keyboard में लगा होता है तो जब आप caps lock का button या caps lock key जो key है वो एक मरतबा आप press करें तो वो light on हो जाता है तो वो light on हो जाता है तो जब वो light on हो जाए तो पिर आप जो भी typing करोगे वो सारी capital में आईगी वो सारी capital होगी pressing the caps lock key second time turns it off और पिर जब आप दोबारा caps lock key को press करते हों तो इससे जो है caps lock key off हो जाती है तो पिर आप दोबारा जो भी typing करोगे वो वापिस small होगी तो कहने का मकसद ये है कि caps lock key की मदद से आप capital typing कर सकते हैं तो capital typing करनी के लिए आपको पहले caps lock का button on करना होगा caps lock key on करनी होगी मतलब typing शुरू करने से पहले आप अपनी keyboard से caps lock का key प्रेस करें और पिर आप जितनी भी typing करोगे वो सारी आपकी capital आएगे और जब आप capital typing खतम कर ले तो पिर आपने keyboard से caps lock key को off करना है कैसे off करना है दोबारा उसको प्रेस करें एक मरतबा तो caps lock key जो है वो पिर off हो जाती है तो caps lock key भी एक special key है और इसका काम यह है कि इसकी मदद से आप computer पे capital typing कर सकते हैं students इस picture में आपको यहाँ पे caps lock की नजर आ रही है यह है caps lock key इस पे caps lock click का भी है और keyboard पे caps lock key जो हैं सिरफ एक होती है now note your homework open notepad with the help of your tutor or parents and type the following sentences in it my name is Desh I read in class Desh my school name is Pishawar model school so I hope के आज का lecture आप लोग को clearly समझ आ गया है